स्वागत है दोस्तों आपका हमारे YouTube channel study tips पर। आशा करता हूं आप अपने और अपने परिवार का ख्याल बखूबी रख रहे होंगे। आज है 14 जून 2021 और आज के जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बन सकते हैं वो आप लोगों के लिए लेकर आया हूं। दोस्तों इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि आप इस वीडियो को पूरा देखिए, जिससे कि आपको current affairs के सेक्शन में एक इम्प्रूवमेंट फील हो, एक कॉन्फिडेंस फील हो और हर एक एग्जाम के लिए current affairs कितना इंपॉर्टेंट सेगमेंट है, कितना इम्पोर्ट इसका महत्ता है, इस ये कितना महत्वपूर्ण है, ये आज सभी जानते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने सेशन को। देखिए दोस्तों, पुलित्जर अवार्ड 2021, पुलित्जर अवार्ड 2021 को अभी-अभी क्या किया गया है, इसको जारी किया गया है, इसे दिया गया है। तो पुलित्जर अवार्ड 2021 में मेघा राजगोपालन को, ठीक है, मेघा राजगोपालन को पुलित्जर अवार्ड 2021 से नवाजा गया, ठीक है, पुलित्जर अवार्ड 2021 से नवाजा गया। बात करते हैं पुलित्जर अवार्ड इनको किस लिए दिया गया, ठीक है, पुलित्जर अवार्ड क्यों दिया जाता है, पुलित्जर अवार्ड किस फील्ड के दिया जाता है, तो इन सारे के बारे में हम बात करेंगे। तो मेघा राजगोपालन जो कि एक भारतीय है और भारतीय अमेरिकी है, तो इन्हें क्या किया गया है, पुलित्जर अवार्ड से सम्मानित किया गया है। तो इनको जो मेघा राजगोपालन को दिया गया है, इनके बहुत ही उत्कृष्ट योगदान के लिए इन्हें दिया गया है पत्रकारिता में, ठीक है। तो ये चाइना को, चीन का, ये चीन का क्या किया है, जो चेहरा है सबके सामने लेकर आई, ठीक है, चीन का जो काला चेहरा है वो सबके सामने लेकर आई। क्योंकि देखिए क्या हुआ था कि चीन में मेघा राजगोपालन ने चीन के सिनजियांग में, ठीक है, मुसलमानों के लिए बनाए गए नजरबंदी शिविरों के नेटवर्क का पता लगाने के लिए 4 भाग की सीरीज वाली एक investigation reporting built to last का नाम दिया गया था, ठीक है। तो मेघा ने जो अपने रिपोर्ट्स में इनमें पता लगाया था कि जो चाइना ने उइगर मुसलमानों को कैद करके रखा था, उन्हें नज़रबंद करके रखा था, तो उन, उन उनके सैटेलाइट तस्वीरों के बारे में विश्लेषण करके दुनिया को बताया था मेघा राजगोपालन ने। तो उनके इस कार्य के लिए मेघा राजगोपालन को पुलित्जर अवार्ड से सम्मानित किया गया। तो चाइना का काला चेहरा इन्होंने पूरे विश्व के सामने लेकर आया, ठीक है। देखिए अब बात करते हैं पुलित्जर अवार्ड की। तो पुलित्जर अवार्ड जो है दोस्तों, पुलित्जर अवार्ड का ये पुलित्जर अवार्ड यानी कि पुलित्जर पुरस्कार का ये 105वां संस्करण था, ठीक है, 105वां संस्करण था और इसमें दिया गया मेघा राजगोपालन को पुलित्जर अवार्ड। और ये जो पुलित्जर अवार्ड है ये अमेरिका के द्वारा दिया जाता है, ठीक है, अमेरिका के द्वारा दिया जाता है। जैसे कि अगर अ, समाचार पत्र, समाचार पत्र, पत्रिका, ऑनलाइन पत्रिका, ठीक है, इन सब के फील्ड में जो काम करते हैं, उत्कृष्ट योगदान जो इन्हें इन इन सब फील्ड में जिनके द्वारा दिया जाता है, तो इनका नॉमिनेशन किया जाता है और हर साल इन सब लोगों को जो क्या किया जाता है, पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया जाता है। जो पुलित्जर पुरस्कार का शुरुआत हुआ था 1917 में, 1917 में एक एक व्यक्ति हैं जो अमेरिकी व्यक्ति थे जिनका की जन्म हंगरी में हुआ था, जोसेफ पुलित्जर, ठीक है, जोसेफ पुलित्जर, जोसेफ पुलित्जर, इनके नाम पर, इनके नाम पर पुलित्जर अवार्ड का शुरुआत किया गया। और ये जो दिया जाता है कोलंबिया विश्वविद्यालय, कोलंबिया विश्वविद्यालय के द्वारा इसे प्रकाशित किया जाता है। कोलंबिया यूनिवर्सिटी, कोलंबिया यूनिवर्सिटी जो कि न्यूयॉर्क में है, इसके द्वारा इसे दिया जाता है, प्रकाशित किया जाता है। दूसरा बात अगर करें तो इसमें 22 कैटेगरी में पुलित्जर अवार्ड दिया जाता है, 22 कैटेगरी में पुलित्जर अवार्ड दिया जाता है। इस पुलित्जर अवार्ड में एक यूएस सर्टिफिकेट दिया जाता है, ठीक है, एक सर्टिफिकेट और पंद्रह हजार, पंद्रह हजार यूएस डॉलर, यूएस डॉलर राशि के रूप में, प्राइज के रूप में, प्राइज मनी के रूप में दिया जाता है। पहले दस हजार डॉलर दिया जाता था। तो ये रहा बात पुलित्जर अवार्ड से रिलेटेड, और पुलित्जर अवार्ड इस बार मेघा राजगोपालन जी को मिला है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय आम संवर्धन कार्यक्रम की शुरुआत कहाँ हुई है? तो देखिए, भारतीय, भारत के आम के एक्सपोर्ट को बढ़ाने के लिए भारत सरकार के द्वारा एक बहुत ही अच्छा मतलब स्टेप उठाया गया है कि एक बोल, बोल सकते हैं मैंगो फेस्ट के रूप में विदेश में आम बेचेंगे। यहाँ के जो उत्कृष्ट गुणवत्ता वाले, उत्कृष्ट क्वालिटी के आम जो होते हैं उन्हें क्या करेंगे, विदेशों में बेचेंगे। और इससे क्या होगा कि जो आम का एक्सपोर्ट होगा वो बढ़ेगा। तो बहरीन में, ठीक है, बहरीन में भारतीय आम संवर्धन की शुरुआत हुई है। तो देखिए, सप्ताह भर चलने वाला भारतीय आम संवर्धन का शुरुआत बहरीन में शुरू हुआ, ठीक है, जिसमें आम की 16 किस्म, ठीक है, आम का 16 किस्म का ये किया जाएगा, 16 किस्म को वहां पर क्या किया जाएगा, लगाया जाएगा। देखिए आप यहाँ देख पा रहे होंगे आम के 16 किस्मों को वहां पर लगाया जाएगा और बेचा जाएगा। तो देखिए इसमें से कुछ जीआई टैग जिन्हें मिले हैं आमों को, जैसे कि खिरसापति, ठीक है, खिरसापति और लक्ष्मण भोग, खिरसापति लक्ष्मण भोग, ठीक है, ये पश्चिम बंगाल के आम हैं। उसके बाद बिहार का है जरदालू, ठीक है, बिहार का है जरदालू। और ये सबको क्या हुआ है, ये सबको मिला है, ये सबको जीआई टैग मिला है, ठीक है, ये सबको जीआई टैग मिला है। और इन आमों को एक्सपोर्ट करके वहां पर लेके जाया, बहरीन में लेके जाया गया है। और 16 किस्म के आमों को वहां पर क्या किया जाएगा, वहां पर लगाया जाएगा और आम संवर्धन की शुरुआत वहां पर की, की गई बहरीन में, ठीक है। तो ये याद रखना है आपको।
ये बात याद रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पर हम चलते हैं। देखिए सूरत सिंह माथुर, ठीक है, सूरत सिंह माथुर जिनका निधन हाल ही में हो गया, वे किस क्षेत्र से संबंध रखते थे? तो सूरत सिंह माथुर जो थे वो स्पोर्ट्स से संबंध रखते थे, स्पोर्ट्स से संबंधित संबंधित थे। देखिए ये एक ओलंपियन थे, ठीक है, ओलंपियन थे। 1900 जो अगर आपसे पूछा जाए कि स्वतंत्र भारत, ठीक है, स्वतंत्र भारत, स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन जिन्हें कि मेडल मिला था, ओलंपिक में मेडल मिला था, तो उन्नीस सौ बावन में, उन्नीस सौ बावन में हेलसिंकी ओलंपिक में, हेलसिंकी ओलंपिक में इन्हें ब्रॉन्ज मेडल मिला था, ठीक है, हेलसिंकी ओलंपिक में इन्हें ब्रॉन्ज मेडल मिला था। और एशियन गेम्स मैराथन भी जो उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था उनमें भी इन्हें ब्रॉन्ज मेडल से नवाजा गया था। और इनका निधन अभी हाल ही में हो गया है कोविड नाइन्टीन के कारण। तो आपको याद रखना है कि स्वतंत्र भारत के पहले ओलंपियन जो कि क्या है, सूरत सिंह माथुर, उनका निधन हो गया है। आपसे पूछा जाए कि इनका जो है संबंध ये किस क्षेत्र से रखते थे, तो आपको याद रखना है खेल से, स्पोर्ट्स से रखते थे। देखिए कवच, ये के वी के वी एस सी एच होगा, कवच जो पर्सनल लोन स्कीम है किस bank की योजना है? तो देखिए कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए, ठीक है, कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए अगर जो sbi जो है कवच पर्सनल लोन स्कीम को लॉन्च किया है, तो क्या होता है कि कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए sbi अपने खाता धारकों को, ठीक है, अपने खाता धारकों को उन sbi में जिनका अकाउंट है, ठीक है, अकाउंट होल्डर्स हैं, तो उन्हें sbi कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए पर्सनल लोन स्कीम की शुरुआत की है। कौन सा? तो कवच, ठीक है। अब बात करते हैं कि sbi के जो अभी चेयरपर्सन है वो है दिनेश कुमार खारा जी, दिनेश कुमार खारा जी, ठीक है। और अगर इसकी स्थापना की बात करें तो 1 जुलाई 1955 को इसकी स्थापना हुई थी, 1 जुलाई 1955 को sbi की स्थापना हुई थी। और इस कवच लोन स्कीम के तहत जो लोन का जो इंटरेस्ट रेट है वो 6.5 रहने वाला है, 6.5% रहने वाला है, 6.5%। हम लोग जानते हैं कि जो पर्सनल लोन स्कीम बहुत ही महंगा होता है, पर्सनल लोन बहुत ही महंगा होता है, इसका जो इंटरेस्ट होता है पंद्रह से बीस परसेंट होता है, लेकिन इस कवच लोन, इस पर्सनल लोन स्कीम के तहत 6.5% ही इसकी इंटरेस्ट रेट पर कोविड नाइन्टीन के इलाज के लिए दिया जाएगा, ठीक है। आपको इसे याद रखना है कि Kavach loan personal loan scheme SBI के द्वारा लॉन्च किया गया है। मंगोलिया के नए राष्ट्रपति कौन बने हैं? तो मंगोलिया के नए राष्ट्रपति बने हैं उखना खुरेल सुख, ठीक है, उखना खुरेल सुख जो है ये मंगोलिया के नए राष्ट्रपति बने हैं और ये मंगोलिया के पहले प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। इसे आपको याद रखना है कि मंगोलिया के ये पहले प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। बात करते हैं यहाँ पर प्रविंद जगन्नाथ, तो अभी आपने सुना होगा कि ये मॉरिशस के प्रधानमंत्री हैं, मॉरिशस के प्रधानमंत्री हैं। इनके पिताजी का नाम क्या था आपको बताना है, जिनका निधन हो गया था, और ये भी वहां के मॉरिशस के प्रधानमंत्री थे, ठीक है। बात करते हैं वहीं पर गुई गिउसेपे कोंटे, तो ये इटली के प्रधानमंत्री हैं, ठीक है, इटली के प्रधानमंत्री गुइसेपे गिउसेपे कोंटे इटली के प्रधानमंत्री। वहीं स्कॉट मॉरिसन ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर, ऑस्ट्रेलिया के प्राइम मिनिस्टर हैं। तो इन सबको भी याद रखना है क्योंकि एग्जाम में डायरेक्ट नाम भी पूछ लिया जाता है, तो आपको अपडेटेड नॉलेज यहाँ से अपडेटेड current affairs से रिलेटेड जो भी फैक्ट है वो आपको मिलते रहेंगे। चलिए जो हमारा अगला क्वेश्चन है कि ऐसे आईसे रिपोर्ट यानी कि जो और ये आपका आईसे रिपोर्ट 2019-20, ठीक है, किस मंत्रालय द्वारा जारी किया गया है? तो देखिए ये आईसे रिपोर्ट जो है ये जारी किया गया है education मिनिस्ट्री। तो आईसे का मतलब क्या होता है, आईसे का फुल फॉर्म क्या है? All India, all India survey on higher education, ठीक है, all India survey on higher education, यानी कि हायर education के फील्ड में इंडिया पूरे ऑल ओवर इंडिया में क्या डेवलपमेंट है, क्या इसमें डेवलपमेंट रहा इस साल, ठीक है, हायर education में कितना इनरोलमेंट हुआ, ठीक है, नाम कितना हुआ, जेंडर पैरिटी का कितना परसेंटेज रहा, तो ये सब क्या करता है ऐसे रिपोर्ट के अनुसार दिया जाता है। तो रमेश पोखरियाल निशंक जो कि हमारे education मिनिस्टर हैं, उनके द्वारा ऐसे रिपोर्ट 2019-20 को क्या किया गया है, लॉन्च किया गया है। और इस बार अगर बात करें तो ग्रॉस एनरोलमेंट रेशियो में वृद्धि हुई है और ये जो वृद्धि है अभी 27.1% देखने को मिली है। जो एनरोलमेंट में जो वृद्धि हुई है यानी कि एडमिशन वगैरह में जो वृद्धि हुई है वो 27.1% की हुई है ऐसे रिपोर्ट के अनुसार। All India survey on higher education education ministry के द्वारा जारी किया जाता है, तो आपको इसे याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन है कि प्रोफेसर राधा मोहन जी का अभी हाल ही में निधन हो गया, वे क्या थे? तो प्रोफेसर राधा मोहन जी कौन थे? एक इकोनॉमिस्ट और एनवायरनमेंटलिस्ट थे, ठीक है। ये जो हैं एक क्या थे, अर्थशास्त्री और पर्यावरणविद, उड़ीसा के थे, ठीक है, उड़ीसा के थे और इन्हें अपने क्षेत्र में उत्कृष्ट योगदान देने के लिए पद्मश्री अवार्ड भी मिल चुका है, ठीक है, पद्मश्री अवार्ड भी इन्हें मिल चुका है। तो पद्मश्री अवार्डी हैं राधा मोहन जी, इकोनॉमिस्ट और एनवायरनमेंट एनवायरमेंटलिस्ट थे, तो इनका अभी निधन हो गया है, आपको इसे याद रखना है, उड़ीसा के थे। चलिए अगला क्वेश्चन है कि अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस किस दिन मनाया जाता है, जिसे कि बोला जाता है international albinism awareness day, international albinism awareness day. तो इसको मनाया जाता है 13 जून को, आपको इसे याद रखना है। अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस जिसे कि इंग्लिश में बोला जाता है इंटरनेशनल एल्बिनिज्म अवेयरनेस डे। तो देखिए अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता दिवस 13 जून को मनाया जाता है। इसकी शुरुआत की गई थी 13 जून 2018 को, ठीक है, 13 जून 2018 को अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस के रूप में मनाया गया था पहली बार, ठीक है। तो यह जो दिवस है इसमें क्या होता है कि रंगहीनता का जो लोग शिकार होते हैं, ठीक है, वो उसके प्रति जो भेदभाव किया जाता है, जैसे कि किसी का चकता चकता सफ़ेद चकते हो जाते हैं, कोई सफ़ेद पूरा शरीर में सफ़ेद हो जाता है, तो उन लोगों को क्या होता है, भेदभाव से, सामाजिक तिरस्कार से जूझना पड़ता है। तो उसके विरुद्ध जागरूकता फैलाने के उद्देश्य से 13 जून को, 13 जून 2018 को मनाया गया world international albinism awareness day, ठीक है। तो ये जो है 18 जून, 13 जून 2018 को इसकी शुरुआत हुई थी और उस दिन से 13 जून को मनाया जाने लगा अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता दिवस। आपको इसे याद रखना है। देखिए जो एल्बिनिज्म से प्रभावित जो लोग होते हैं उसके जो स्किन होते हैं, उसके आंखें हल्के रंग की होती हैं, फिर उसे जैसे वो धूप में जाते हैं तो उन्हें परेशानी होती है, और यह जो बीमारी होती है जन्मजात होती है, ठीक है। यह एक जन्मजात बीमारी है, आपको बाय बर्थ इसको मिलता है। आंखों वगैरह में मेलानिन पिगमेंट होता है, उसकी कमी के कारण ये बीमारी होता है। तो इसके इस लोगों में इसमें भेदभाव ना किया जाए, इसके विरुद्ध 13 जून 2018 से 13 जून को अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस के रूप में मनाया गया। देखिए दोस्तों, अगर हम जून के इंपॉर्टेंट डेज की बात करें तो सारे इंपॉर्टेंट डेज को एक बार करके रिवीजन कर लेंगे, जिससे कि सारा इंपॉर्टेंट डेज हमें याद रहे, ठीक है। तो सारा इंपॉर्टेंट डेज एक बार करके रिवीजन कर लेते हैं। चलिए देखिए, 1 जून को कौन सा डे मनाया गया? तो 1 जून को मनाया गया ग्लोबल पेरेंट्स डे। 1 जून को मनाया गया ग्लोबल पेरेंट्स डे। तो वहीं सेकेंड जून को मनाया गया इंटरनेशनल सेक्स वर्कर डे, और उसी दिन मनाया गया तेलंगाना फॉर्मेशन डे। देखिए तेलंगाना फॉर्मेशन डे जो 2 जून को मनाया गया, 2 जून 2014 को तेलंगाना की स्थापना हुई थी, तो इसीलिए 2 जून के दिन ही तेलंगाना का स्थापना दिवस मनाया जाता है। उनतीसवें राज्य के रूप में, उनतीसवें राज्य के रूप में तेलंगाना राज्य का स्थापना हुआ था। अभी हमारे भारत में 28 राज्य हैं, अभी भारत में 28 राज्य हैं, और वो किस लिए है? क्योंकि जम्मू कश्मीर और लद्दाख जो थे वो क्या हुआ है, एक यूनियन टेरिटोरीज के रूप में 31 अक्टूबर से, 31 अक्टूबर किस साल से हुआ था? तो 31 अक्टूबर 2019 से वो एक यूनियन टेरिटरीज बन गया था। तो इस कारण से अभी 28 राज्य हैं और कितने यूनियन टेरिटरीज हैं आप इसे भली भांति परिचित होंगे। तो तेलंगाना का जो स्थापना हुआ था 2 जून, उस दिन मनाया जाता है तेलंगाना फॉर्मेशन डे। 3 जून को मनाया गया वर्ल्ड बाइसाइकिल डे। 4 जून को कौन सा डे मनाया गया? International day of innocent children victims of aggression. वहीं 5 जून को मनाया गया, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा ही जाएगा, वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे। और इसकी थीम रही थी इकोसिस्टम रीस्टोरेशन। थीम रही थी इसकी इकोसिस्टम रिस्टोरेशन, आपको इसे भी याद रखना है। 7 जून को international level crossing awareness day मनाया गया, तो वहीं 7 जून को ही मनाया जाता है वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे। आपको इसकी भी थीम याद रखनी है, बेटर फूड जो है इसका थीम रहा था, और मतलब यानी कि हेल्दियर टुमारो, ठीक है, तो इसका थीम रहा था। चलिए 8 जून को कौन सा डे मनाया गया? तो वर्ल्ड ओशियन डे, विश्व महासागरीय दिवस। वहीं 9 जून को मनाया गया वर्ल्ड एक्रेडिटेशन डे, यानी कि विश्व प्रत्यापन दिवस। तो 10 जून को कौन सा डे मनाया गया? वर्ल्ड ग्राउंड वाटर डे, यानी कि भूगर्भ जल दिवस, ठीक है। तो वहीं बारह जून को मनाया गया world child labour against day, बाल श्रम निषेध दिवस, ठीक है, बारह जून को मनाया गया। हमने ये सारे डेज को देखा और तेरह जून को मनाया गया रंगहीन अंतर्राष्ट्रीय रंगहीनता जागरूकता दिवस। आपको तेरह जून तक के सारे इंपॉर्टेंट डेज आपको याद रखने हैं, जिससे कि डेज से रिलेटेड अगर कोई क्वेश्चन आता है तो आप उसे आसानी से हल कर पाएं, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भारत का पहला डिजिटल हेल्थ सेंटर किस संस्थान द्वारा लॉन्च किया गया? तो भारत का पहला डिजिटल जो हेल्थ सेंटर है वो आईआईटी बॉम्बे के द्वारा ये क्या किया गया, संस्था लॉन्च किया गया। ये जो इसका नाम है, इसका नाम होगा केसीडीएच, ठीक है, केसीडीएच। ये केसीडीएच क्या है? तो ये है Quetta centre, Quetta centre digital health, ठीक है, Quetta centre for digital health, Quetta centre for digital health. तो जो ये आईआईटी बॉम्बे ने क्वेटा, क्वेटा फाउंडेशन, एक क्वेटा फाउंडेशन है, उसके साथ मिलकर एक डिजिटल हेल्थ सेंटर की शुरुआत की है आईआईटी बॉम्बे और क्वेटा फाउंडेशन के द्वारा। इस केसीडीएच जो है, ये केसीडीएच जो है ये भारत का पहला है, इसीलिए आपको इसे याद रखना है। भारत का पहला digital health centre IIT Bombay और क्वेटा फाउंडेशन ने मिलकर इसका शुरुआत किया है। इसमें क्या किया जाएगा? Dual degree, masters, PhD programme, health care information, health care artificial intelligence में मशीन लर्निंग, ये सब का इसमें क्या किया जाएगा, कोर्सेज ऑफर किया जाएगा डिजिटली, ठीक है। तो आपको इसे याद रखना है क्वेटा फाउंडेशन। बात करते हैं अगर क्वेटा फाउंडेशन की, क्वेटा फाउंडेशन की, तो इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में, इसका हेडक्वार्टर है मुंबई में। और इसके जो फाउंडर थे, इसके फाउंडर हैं रिजवान क्वेटा, ठीक है, रिजवान क्वेटा और रेखा क्वेटा, रिजवान क्वेटा और रेखा क्वेटा। तो क्वेटा फाउंडेशन के द्वारा, क्वेटा फाउंडेशन और आईआईटी बॉम्बे मिलकर एक डिजिटल हेल्थ सेंटर का पहला, भारत का ये पहला है, इसका शुरुआत किया है। तो ये रहा हमारा आज का इंपॉर्टेंट current affairs. अगर दोस्तों आपको हमारा इंफॉर्मेशन अच्छा लगता है तो आप हमारे वीडियोज को लाइक करें, ठीक है, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि हमारे चैनल पर बहुत सारे कोर्सेज को क्या किया जा रहा है, लॉन्च किया जाएगा और बहुत सारे कोर्सेज अभी चल रहे हैं, जिसके, जिसके लिए आपको हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना है, ताकि ऐसे ही यूजफुल वीडियोज का नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। मिलते हैं हम लोग कल के current affairs में इंपॉर्टेंट current affairs के साथ। तब तक आप सेफ रहें, स्वस्थ रहें। जय हिंद।